क्वेश्चन नंबर एटीन पे आते हैं। ये F2 की वैल्यू है ना, सही। तो ध्यान दीजिए f(x जब भी ऐसा फ़ंक्शन होता है तो बच्चों को बोल देंगे कि या तो इसकी वैल्यू वन प्लस एक्स की पावर n होती है या तो वैल्यू वन माइनस, सही। जैसे ही ये डिफाइन किए बच्चों को ये बताना है कि f2 की वैल्यू माइनस इकतीस आ रहा है, माइनस आ रहा है तो इसमें तो प्लस आने का सवाल है नहीं, मतलब फ़ंक्शन ये है। और वन माइनस टू की पावर n रख दूँ कि माइनस इकतीस आ जाए तो मतलब n की वैल्यू कितनी हो गई, फाइव। समझ गए अपने, मतलब जो फ़ंक्शन है अपना वो क्या है रियली में, वन माइनस एक्स की पावर फाइव। इसी को n को निकालने के लिए यहाँ पे कुछ ना कुछ डाटा देगा। तो अपने से पूछ क्या रहा है, एफ डैश थ्री, तो एफ डैश एक्स बताइए कितना हो जाएगा, माइनस फाइव एक्स की पावर फोर, एक्स की पावर फोर हो जाएगा तो वो माइनस फाइव और थ्री रखना है ना तो थ्री की पावर फोर इक्यासी, इक्यासी इंटू माइनस लगा दीजिए पाँच, तो पाँच पाँच आठ पाँच चालीस माइनस चार सौ पाँच is the B is the required.